कोमलता या दयालूता दयालूता एक ऐसा गूण है जो दुसरों के प्रती उदार भाव दर्शाता है, दयालूता अच्छे गूणों में से एक मानी गई है आज के समय में सभी लोग अपनी जरूरते पुरी करने में इतने व्यास्त है कि किसी को यह नेक काम करने का समय ही नहीं है यह एक एसा गुण है जो हर किसी के पास नहीं है दया एक निश्वार्थ कार्य है एसे लोग दूसरों के प्रति समेंदन सिल होते है दूसरों के प्रति दया दिखाने का मतलब जरूरी नहीं है कि उनके लिए कुछ बड़ा करना आपको आसपास के लोगों को सहाता प्रदान करने और उनसे अच्छा व्यावर करने के लिए करणोपती होने के भी जरूरत नहीं है इन सब के लिए आपके पास सिर्फ अच्छे दिल की जरूरत है दूसरे लोगों के प्रति दयालू होकर हम ना केवल उनकी मदद करते हैं बल्कि उनके चेहरे पर मुश्कूरा हट भी लाते है न सिर्फ मनुश्यों के प्रति बल्कि हमें जानवरों पर भी दया दिखानी चाहिए हर कोई उन लोगों को पसंद करता है जो नम्र, विनम्र, दयालू और उदार है हमें लोगों के प्रति दयालू होना चाहिए लेकिन जैसा की कहा जाता है कि सुरूअधगर से होनी चाहिए इसलिए हमें अपने निकट और प्यारे लोगों से सुरूँ करना चाहिए बहुत से लोग अपने पडोसियों, दोस्तों और सहकर्मियों के प्रती उदार और विनम्र होते हैं लेकिन अपने परिवार, माता-पिता, बच्चों और भाई-बहनों आदी सदसों के साथ असभ्य व्यवार करते हैं इस तरह के लोगों को दयालू नहीं कहा जा सकता है जो व्यक्ति दयालू है, उसे हर कोई प्यार करता है और आसपास के लोग उसके बारे में चर्चा करना पसंद करते है यदि आप अपने व्यस्त दिन चर्या से कुछ समय निकल सकते हैं, तो सामाजिक सेवा में सामिल होने का प्रयास करें गरीब और जरूत्पंदों के लिए अपने पुराने कपड़े और चूते दान करें, कच्रे के डिबे में बच्चा हुआ बोजन डालने की बजाए उसे गरीब बच्चों में दान कर दें हमारी तरफ से एक छोटा योगदान भी बहुत बड़ा अंतरूत्पन कर सकता है